Good day to all of you. जैसा कि आप जानते हैं, आज की क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट है। आज आप सभी को कुछ प्रश्न दिए जाएंगे और आपको ये सभी अपनी सीट पर प्रैक्टिकली करके दिखाना है। आइए अब प्रैक्टिकल टेस्ट के नियम को देखते हैं। इस टेस्ट के लिए निर्धारित समय 45 मिनट का है। प्रैक्टिकल टेस्ट के समय अगर कोई भी एक दूसरे से वार्तालाप करता पाया गया तो उसे टेस्ट से बाहर कर दिया जाएगा। एक प्रश्न के बाद उस प्रश्न को करना अनिवार्य है। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन करें। आइए अब टेस्ट को शुरू करते हैं। अब आप मार्कशीट बनाएं जिसमें कम से कम पाँच स्टूडेंट होने चाहिए और पाँच विषय के नंबर होने चाहिए। अब आप सभी एक कॉलम में टोटल मार्क लिखें और फिर सभी स्टूडेंट के मार्क्स का टोटल करके दिखाएं। सही आंसर के लिए आप वीडियो को देखें और अपने आंसर को मैच करें। आइए वीडियो की मदद से टोटल निकालना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अगर किसी भी नंबर का टोटल करना है तो उसके लिए आप सभी सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जहाँ पे आप टोटल निकालना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, टोटल निकालने के लिए सबसे पहले इक्वल टू को टाइप करें। हमने यहाँ पे इक्वल टू को टाइप किया, फिर हमने सम टाइप किया, S U M sum, bracket को स्टार्ट किया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं नंबर वन नंबर टू लिखा हुआ आ रहा है। जिस नंबर को भी आपको टोटल करना है उसको सिलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज किया और फिर एंटर बटन को प्रेस कर देना है। तो एक बार हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो इन सबका टोटल करके जो आंसर है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जो भी टोटल किया है वो यहाँ पे आ गया। अगर बाकी नंबरों का टोटल वैल्यू निकालना चाहते हैं तो आप इसे डायरेक्ट निकाल सकते हैं। इसको सिलेक्ट करके इसको नीचे की साइड ड्रैग करें, पॉइंटर को आपको कोने में रखना है राइट साइड में।
यहाँ पे पॉइंटर को रखा और नीचे की साइड ड्रैग किया। ड्रैग करने के बाद इन सब का टोटल ऑटोमेटिक आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप सम फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी नंबर का टोटल वैल्यू निकाल सकते हैं, इन सब का टोटल कर सकते हैं। अब आप नेम के कॉलम के सभी नामों को कैपिटल करके दिखाएँ और फिर अपने टीचर को दिखाएँ। अगर ऐसा करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं लिखे हुए टेक्स्ट को, जो स्मॉल कैप्स में लिखे हुए टेक्स्ट को कैपिटल में कैसे करते हैं। इसे कैपिटल में करने के लिए हमें सबसे पहले आप जिस भी टेक्स्ट को आप कैपिटल में करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के लिए आप उस कॉलम में या उस रो में जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने कॉलम को सेलेक्ट किया, नेम वाले कॉलम को हमने सेलेक्ट किया, फिर अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक बॉक्स आएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर अपने पॉइंटर को चेंज केस पे लेके जाना है। चेंज केस पे जैसे ही लेके जाएंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। Sentence case, lower case, upper case. हमें अपर केस पे क्लिक करना है। अपर केस पे क्लिक करने के बाद जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है वो कैपिटल में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप किसी भी टेक्स्ट को कैपिटल में कर सकते हैं, कैपिटल में बदल सकते हैं। अब आप सभी अपनी सीट में चार्ट को बनाकर दिखाएं। अब आप सभी आंसर के लिए वीडियो को देखें और अपने आंसर को मिलाएं। आइए वीडियो की मदद से चार्ट का उपयोग करना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम अपने डेटा को, जो हमने डेटा बनाया है, अगर इसे हमें ग्राफिक के रूप में दिखाना है तो हम इसके लिए चार्ट का उपयोग करेंगे। सबसे पहले अपने डेटा को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद एक बॉक्स आ जाएगा, फिर चार्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। जैसे चार्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, जो चार्ट के बहुत सारे ऑप्शन है वो यहाँ पे आ जाएंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। ये चार्ट टाइप है कि आपको किस तरह के चार्ट चाहिए, कॉलम में चाहिए या बार में। यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, ये अलग अलग ऑप्शंस दे रखे हैं। हमने यहाँ पे बार को सिलेक्ट किया है तो आप देख सकते हैं ये बार के स्टाइल में चार्ट आ गया है। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, डेटा रेंज में आप देख सकते हैं जो हमने सिलेक्ट किया था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर उसको आप सीरीज में लाना चाहते हैं तो डेटा सीरीज इन रो को पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो भी डेटा था वो सीरीज में आ चुका है। जो हमने सब्जेक्ट टाइप किए थे, जो नेम है, ये अलग अलग कलर से नेम को दिखाई दिखाई दे, दे रहे हैं। डेटा सीरीज इन कॉलम पे करेंगे तो आपको दे, देख सकते हैं वीडियो में वो उस फॉर्मेट में आ गया है। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करें। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ गए डेटा सीरीज में। जो हमारे पास जो सब्जेक्ट थे वो यहाँ पे आ गए, जो रो की वैल्यू है। अगर यहाँ से आपको कुछ हटाना है या ऐड करना है तो आप ऐड और रिमूव से कर सकते हैं। फिर जाके नेक्स्ट पे क्लिक करें। अगर इसके लिए डेटा के लिए अगर आपको कोई टाइटल देना है तो आप यहाँ से टाइटल दे सकते हैं, उसके पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। ये लेजेंड लेजेंड दिखाया हुआ है। अगर आप लेजेंड को टॉप पे लाना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया था, हमने टॉप पे क्लिक किया तो जो हमारे पास जो टाइटल्स थे जैसे कि रोल नंबर, हिंदी, मैथ्स, ये ऊपर आ गए नेम। अगर इसके लेजेंड्स को नीचे लाना है, बॉटम पे क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें नीचे आ जाएंगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर फिनिश पे क्लिक कर दें। फिनिश पे क्लिक करने के बाद जो चेंजेस हमने किए थे वो आपके सीट पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। आप इस डेटा को, आप इस चार्ट को ड्रैग करके कहीं पे भी ला सकते हैं और इसके साइज को आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। जो ये ग्रीन कलर के डॉट्स बने हुए हैं, आप इससे इसके साइज को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और ड्रैग करके सीट पे कहीं पे भी रख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप चार्ट का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी स्टूडेंट ग्रेड ए और ग्रेड बी में लगा के दिखाएँ। इसके लिए आप सभी को इफ फॉर्मूला का उपयोग करना है। ग्रेड ए और ग्रेड बी लगाने के बाद अपने टीचर को दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से चेक करें। आइए वीडियो की मदद से ग्रेड ए बी निकालना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी अगर हमें ग्रेड निकालना है उसके लिए हम कंडीशनल फॉर्मूला जो इफ़ होता है उसका उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमें इक्वल टू को टाइप करना है। जैसे कि आप जानते हैं, कोई भी फॉर्मूला का हम उपयोग करते हैं तो सबसे पहले हम हमें इक्वल टू को टाइप करना होता है, इसलिए हमने इक्वल टू टाइप किया। फिर हमने यहाँ पे इफ़ लिखा, हमने यहाँ पे इफ़ टाइप किया, फिर ब्रैकेट को हम स्टार्ट करेंगे। ब्रैकेट हमने स्टार्ट किया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं टेस्ट वैल्यू लिखा हुआ है। जो आप जिस पे आप कंडीशन लगाना चाहते हैं उस वैल्यू को आप सेलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे टोटल नंबर जो हमने टोटल निकाला था उसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। हमने यहाँ पे जो 332 वैल्यू था उसको सेलेक्ट किया और उस पर हमें कंडीशन लगाना है। कंडीशन लगाया हमने, ग्रेटर देन का सिंबल लगाया हमने यहाँ पे। अब हम यहाँ पे कोई वैल्यू लिखेंगे। हमने 332 is greater than 330 हमने एक कंडीशन दिया। अगर वैल्यू 332 से 330 से ज़्यादा है तो जो कंडीशन जो हम ग्रेडिंग सिस्टम देंगे, जो हमने यहाँ स्टेटमेंट लगाया इन्वर्टेड कोमा के अंदर हमने ए टाइप किया। इसका मतलब अगर जो भी वैल्यू 330 से ज़्यादा है उसके लिए जो ग्रेड आएगा वो ए आएगा। फिर हमें सेकंड कंडीशन लगाना है, सेकंड स्टेटमेंट लगाना है। उसके लिए आप सभी को सेमीकोलन लगाना है। सेमीकोलन लगाने के बाद जो दूसरा ग्रेडिंग सिस्टम है, जो सेकंड स्टेटमेंट है, माफ़ कीजिएगा, जैसे कि हमें बी लगाना है तो हमें इन्वर्टेड कोमा के अंदर बी लिखा और फिर इन्वर्टेड कोमा को क्लोज किया। इसका मतलब ये है कि अगर जो वैल्यू 330 से 330 से कम है तो जो ग्रेड आएगा वो बी आएगा। अगर जो वैल्यू 330 से ज़्यादा है तो जो ग्रेड आएगा वो ए आएगा। तो हमने ये कंडीशन यहाँ पे दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पहली वैल्यू 332 है, 330 से ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पे ए आया। अब हम इसको नीचे ड्रैग करेंगे।
हमने यहाँ पे पॉइंटर को रखा और नीचे की साइड ड्रैग करेंगे। जितने भी नंबर्स हैं उसके ग्रेडिंग, जितने भी नंबर्स हैं जो उसका ग्रेड है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ एक ही ए ग्रेड है, बाकी सारे बी है, क्योंकि जितने भी वैल्यूज हैं वो 330 से कम है, इसकी वजह से यहाँ पे बी आया लिखा हुआ। तो इस प्रकार से आप इफ की मदद से आप ग्रेड लगा सकते हैं। अब आप सभी एक नए सेल में connect at computer Shiksha dot O R G को टाइप करें और फिर उसमें किसी फॉर्मूला की मदद से एट को फाइंड करें और बताएं ये किस नंबर पर है। अब आप अपने टीचर को दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सही करें अथवा अपने आंसर को मिलाएं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं फाइंड फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। फाइंड फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी रो या कॉलम में लिखे हुए टेक्स्ट में से किसी भी एक लेटर या टेक्स्ट को ढूंढ सकते हैं कि उसकी पोजीशन क्या है, वह कितने नंबर पे है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हम यहाँ पे एक टेक्स्ट हम यहाँ पे एक टेक्स्ट टाइप कर रहे हैं। हमने यहाँ पे एक ईमेल आईडी टाइप किया, connect at computer Shiksha at connect at computer Shiksha dot O R G, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अब हमें इसमें से किसी अगर एक टेक्स्ट को फाइंड करना है, किसी एक लेटर को फाइंड करना है, ढूंढना है, उसकी पोजीशन को ढूंढना है, तो इसके लिए हम फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमने इक्वल टू फाइंड टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया, क्योंकि हमें इस ईमेल आईडी में से एट को फाइंड करना है, इसीलिए हमने एट को इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा। और आप सभी को भी ध्यान रखना है, कोई भी टेक्स्ट आप जिसे फाइंड करना चाहते हैं उसे इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखना है। फिर सेमी कॉलम को लगाना है। सेमी कॉलम को लगाने के बाद उस टेक्स्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है, उस रो या कॉलम को सेलेक्ट करना है जहाँ पे वो लिखा हुआ है। फिर ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद एंटर बटन को एक बार प्रेस करेंगे। जैसे हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 8 लिखा हुआ है। 8 इसीलिए लिखा हुआ है, जो 8 की पोजीशन है, जो 8 लिखा हुआ है उसका ये नंबर दिखा रहा है कि कितने नंबर पे लिखा हुआ है।
जितने भी नंबर पे लिखा हुआ होगा उसकी पोजीशन को यहाँ पे दिखाएगा। तो इस प्रकार से आप फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करके किसी भी टेक्स्ट का पोजीशन, उसके नंबर को जान सकते हैं कि वो कितने नंबर पे लिखा है। अब आप सभी वी लुकअप फॉर्मूला की मदद से आप कॉलम दो के पूरे डेटा को सीट दो पर लेके दिखाएँ, फिर अपने टीचर से चेक कराएँ। अब आप अपने आंसर को वीडियो की मदद से मिलाएँ। अगर आपका आंसर गलत है तो उसे वीडियो की सहायता से सही करें। आइए वीडियो की मदद से वी लुकअप फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। वी लुकअप फॉर्मूला की मदद से, जैसे आप जानते हैं, पूरी सीट में से अगर किसी भी एक कॉलम की इंफॉर्मेशन निकालनी है, किसी एक कॉलम की आप जानकारी निकालना चाहते हैं, तो आप वी लुकअप फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। वी लुकअप फॉर्मूला का उपयोग करने के लिए सबसे पहले कॉलम को कॉपी पेस्ट करें, जिस कॉलम को आपकी इंफॉर्मेशन निकालना चाहते हैं। हमने पहले कॉलम को कॉपी किया। कॉपी करने के लिए आप डायरेक्ट कमांड का उपयोग कर सकते हैं, जो कि कमांड होता है कंट्रोल प्लस सी। फिर दूसरे सीट पे आप उसे पेस्ट कर दें। हमने यहाँ पे सिर्फ एक सेल को ही कॉपी किया है, जो एक सेल में नेम लिखा हुआ था हमने उसको सिर्फ कॉपी किया एक बार। अब हमें उसकी इंफॉर्मेशन निकालनी है, तो हमने यहाँ पे वी लुकअप सबसे पहले इक्वल टू, उसके बाद हमने वी लुकअप को टाइप किया। सर्च क्राइटेरिया जहाँ से आप ढूंढना चाहते हैं, जो हमारा फर्स्ट सेल था, फर्स्ट सेल को हमने सेलेक्ट किया। अब जो एरे है, एरे के लिए आपको जो पूरी सीट दिया हुआ है, क्योंकि हमें सीट में से इंफॉर्मेशन निकालनी है, उस सीट में से हमें जानकारी निकालनी है, इसलिए हम जो हमारे पास जो डेटा अवेलेबल है उस पूरे डेटा को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने यहाँ पे डेटा को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमें सेमी कॉलन का उपयोग करना है। सेमी कॉलन लगाया हमने। जिस भी कॉलम की आपको इन्फॉर्मेशन निकालनी है, column one, column two, column three, किसी भी अगर एक कॉलम की इन्फॉर्मेशन आप निकालना चाहते हैं तो आप उस कॉलम को काउंट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है।
हमें सेकंड कॉलम की इंफॉर्मेशन निकालनी है, जानकारी हमें सेकंड कॉलम की चाहिए, तो इसलिए हमने यहाँ पे टू टाइप किया। टू टाइप करने के बाद सेमी कॉलन लगाया और हमें इसे जीरो से क्लोज कर दिया। फिर हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं जो सेकंड कॉलम पे जो रोल नंबर लिखा हुआ था वो यहाँ पे आ गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर इसको आप ड्रैग करेंगे तो आप देख सकते हैं जब ड्रैग किया तो हमने यहाँ पे कोई भी वैल्यू अभी नहीं आया। ये इसीलिए नहीं आया क्योंकि हमने यहाँ पे सिर्फ जो फर्स्ट सेल में हमने सिर्फ नेम को कॉपी किया था, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, और जो इसके नीचे की जो वैल्यू है वो कोई भी वैल्यू यहाँ पे नहीं है, जिसकी वजह से इसका कोई भी यहाँ पे रिजल्ट नहीं आया। इसीलिए हमें जो नेम वाला कॉलम है इसको बाकी की जो नेम्स हैं उसको सेलेक्ट करना है। अगर इसको हम यहाँ से कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करेंगे तो जो इसकी जो वैल्यू है, जो रोल नंबर है, इसके आगे की जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो ऑटोमेटिक वहाँ पे आ जाएगा। फिर से हमने सी टू पे क्लिक किया और हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। जैसे ही हमने नेम को पेस्ट किया तो आप देख सकते हैं जो सेकंड कॉलम में जो है, जिसका रोल नंबर है, वो यहाँ पे आ गया है। तो इस प्रकार से आप वी लुकअप की मदद से पूरे सीट में से अगर किसी भी कॉलम की इंफॉर्मेशन चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, तो आप वी लुकअप का उपयोग करेंगे। अब आप एच लुकअप फॉर्मूला की मदद से पहले सीट के दूसरे रो के पूरे डेटा को तीसरी सीट पर लेके दिखाएं और फिर अपने टीचर से चेक कराएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सही करें। आइए वीडियो की मदद से एच लुकअप फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, एच लुकअप फॉर्मूला की मदद से आप अपने पूरे सीट में डेटा में से किसी भी एक रो की वैल्यू को निकाल सकते हैं, किसी भी एक रो की डेटा को आप निकाल सकते हैं। सबसे पहले जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हम पहले रो को सेलेक्ट करेंगे। इसे सेलेक्ट करके जहां इसे हम दूसरे सीट पे कॉपी पेस्ट करेंगे। पहले हमने सेलेक्ट किया, फिर हमने इसे कॉपी पेस्ट करेंगे। कॉपी करने के लिए आप चाहें कमांड का यूज कर सकते हैं। हमने थर्ड सीट पे क्लिक किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। आप देख सकते हैं पहला रो अब सेट, जो फर्स्ट रो था वो अब सीट थ्री पे आ चुका है।
अब हमें नेम वाले कॉलम के नीचे एच लुकअप फॉर्मूला को लगाना है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू को टाइप करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इक्वल टू टाइप करने के बाद आपको एच लुकअप टाइप करना है, फिर ब्रैकेट को स्टार्ट करना है। जो हमारे पास जो फर्स्ट सेल है उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सेमी कोलन लगाना है। उस डेटा में से हमने सबसे पहले फर्स्ट सेल को सेलेक्ट किया, उसके बाद हमने सेमी कोलन लगाया। जो अब एरे है एरे है उसके लिए हमने पूरे डेटा को सेलेक्ट कर लिया, क्योंकि हमें जो भी वैल्यू निकालनी है इसी डेटा में से निकालनी है, इसीलिए हमने इस डेटा को सेलेक्ट कर लिया। फिर सेमी कोलन लगाया। अब हम यहाँ पे पोजीशन लिखेंगे, जो इंडेक्स है, कितने नंबर की डेटा को आपको, किस रो की आपको इंफॉर्मेशन निकालनी है, जिस रो की भी आपको जानकारी निकालनी है उस रो को आप काउंट कर लें। जैसे आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमें फिफ्थ नंबर की रो की इंफॉर्मेशन निकालनी है, तो हमने यहाँ पे फाइव को टाइप किया। फिर जो सॉर्टेड है इसे क्लोज करना है। क्लोज करने के लिए आप जीरो का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे जीरो लगाया और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। एंटर बटन प्रेस करेंगे ब्रैकेट क्लोज करने के बाद। तो आप देख सकते हैं जो फिफ्थ रो में महिमा लिखा था वो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। अभी देखिए यहाँ पे सिर्फ महिमा लिखा हुआ है। अभी इसकी पूरी इंफॉर्मेशन अगर निकालनी है, जैसे कि roll number, Hindi, English, math, ये सभी आपको निकालना चाहते हैं तो आपको बार बार कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ महिमा पे क्लिक करेंगे और उसको यहाँ से ड्रैग कर देंगे। जैसे हमने यहाँ से ड्रैग किया तो आप देख सकते हैं जो भी इसकी वैल्यू थी वो सारे वैल्यू यहाँ पे आ गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अब देखिए हमने यहाँ पे फिर से पेस्ट किया, रोल नंबर आ गया, यहाँ पे हिंदी, इंग्लिश, मैथ सारे सब्जेक्ट्स आए, सारे सब्जेक्ट्स आ गए और जो उसके नंबर थे वो वो यहाँ पे आ चुका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप एच लुकअप की मदद से पूरे डेटा में से किसी भी अगर एक रो की इंफॉर्मेशन निकालनी है, किसी भी एक रो की अगर जानकारी निकालना चाहते हैं तो इसके लिए एच लुकअप का उपयोग करेंगे। अब आप सभी कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग करके दिखाएं, उसके बाद अपने टीचर को दिखाएं अथवा सही आंसर के लिए वीडियो को देखें।
आइए वीडियो की मदद से कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाना सीखें। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कंडीशनल फॉर्मेटिंग से हम कोई भी कंडीशन लगा सकते हैं और उसको हम फॉर्मेटिंग के द्वारा दिखा सकते हैं जो हमने कंडीशन लगाया है। इसके लिए सबसे पहले अपने डेटा को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने पूरे डेटा को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट मेन्यू पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक कर दें और कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कंडीशन वन है, आप कंडीशन लगाना चाहते हैं सेल वैल्यू को, तो हमने सेल वैल्यू को सेलेक्ट किया और यहाँ से कंडीशन लगाएंगे। आप चाहें कोई से भी कंडीशन लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे ग्रेटर देन का कंडीशन सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे हम वैल्यू लिखेंगे। हमने यहाँ पे 75 वैल्यू लिखा, तो हमने यहाँ पे कंडीशन दे दिया, जो सेल की वैल्यू होनी चाहिए वो ग्रेटर देन 75 होना चाहिए। फिर अब हम फॉर्मेटिंग स्टाइल में जाएंगे, यहाँ से न्यू स्टाइल पे क्लिक किया। यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के ऑप्शंस दिए हुए हैं, नंबर, फॉन्ट, अलाइनमेंट, बॉर्डर। आप इनमें से चाहें तो कोई से भी फॉर्मेटिंग लगा सकते हैं। हमने फॉन्ट इफेक्ट पे क्लिक किया, जिसे हम टेक्स्ट के कलर को चेंज करना चाहते हैं। हमने कलर को यहाँ पे सेलेक्ट किया और ओके पे क्लिक कर दिया। अब जो भी वैल्यू 75 से ज़्यादा होगा वो ग्रीन कलर में आ जाएगा। फिर दूसरी फॉर्मेटिंग हम लगाएंगे। हमने कंडीशन टू को सिलेक्ट किया। फिर से सेल वैल्यू हम यहीं पे रहने देंगे क्योंकि हम सेल वैल्यू पे हम फॉर्मेटिंग लगा रहे हैं। इस ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करें, यहाँ से कोई एक कंडीशन सेलेक्ट करें। इस बार हमने लेस देन का कंडीशन सेलेक्ट किया, फिर वैल्यू लिखे यहाँ पे। हमने फिर से 75 टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर फॉर्मेटिंग चेंज करने के लिए न्यू स्टाइल पे क्लिक किया। यहाँ से कोई से भी आप फॉर्मेटिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें फिर से कलर को चेंज करना है, तो हमने फॉन्ट इफेक्ट पे क्लिक किया और फॉन्ट कलर में से किसी एक कलर को सेलेक्ट कर लेंगे। हमने रेड कलर को सेलेक्ट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया।
अब कंडीशन थ्री को भी हम सेलेक्ट करेंगे, सेल वैल्यू को रहने देंगे और इस पर हम कंडीशन किसी एक कंडीशन को सिलेक्ट कर लिया। हमने इक्वल टू रहने दिया यहाँ पे और हमने यहाँ पे वैल्यू लिखा 75। अब सेल स्टाइल को चेंज करना है तो हमने इसको ऐसे ही रहने दिया और फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप वीडियो में देख सकते हैं जो हमने कंडीशन लगाया था, जितनी वैल्यू भी 75 से ज़्यादा है उसे ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है, जो वैल्यू 75 से कम है उसे रेड कलर से दिखाई दे रहा है और हमने लास्ट में जो रखा था 75 इक्वल टू उसे ऐसे ही रहने दिया, उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हुआ। तो इस प्रकार से आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी टेबल के हेडर रो जिसमें नेम और सब्जेक्ट लिखे हुए हैं उस रो के फॉन्ट स्टाइल को बदलें और साथ में बोल्ड भी करें और फिर अपने टीचर को दिखाएं और सही आंसर के लिए वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से फॉन्ट नेम का उपयोग करना सीखें। फॉन्ट नेम की मदद से आप लिखे हुए टेक्स्ट की फॉन्ट के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले फॉन्ट को सिलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने पहले रो को सिलेक्ट किया जिसके अंदर name, roll number, Hindi, English, math, physics, chemistry, total लिखा हुआ है और ग्रेड लिखा हुआ है। हमने इस रो को सिलेक्ट कर लिया। अब हमें इसके फॉन्ट के स्टाइल को बदलना है। उसके लिए अपने पॉइंटर को फॉन्ट नेम पे लेके जाना है, उसके ड्रॉप डाउन बटन पे एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको फॉन्ट स्टाइल दिखाई देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग प्रकार के फॉन्ट स्टाइल हैं। इनमें से आप किसी भी एक स्टाइल को सिलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद जो स्टाइल आप सिलेक्ट करेंगे वो स्टाइल आपके फॉन्ट पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहते हैं तो बी पे क्लिक कर दें, बोल्ड हो जाएगा। इस प्रकार से आप फॉन्ट नेम को इस प्रकार से आप फॉन्ट नेम की मदद से लिखे हुए टेक्स्ट की स्टाइल को, फॉन्ट के स्टाइल को बदल सकते हैं। अब आप सभी लिखे हुए ईमेल आईडी को अलग-अलग करके दिखाएं और फिर अपने टीचर को दिखाएं। सभी आंसर के लिए वीडियो को देखें।
आइए वीडियो की मदद से टेक्स्ट टू कॉलम का उपयोग करना सीखें। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे ईमेल आईडी लिखा हुआ है connect at computer Shiksha dot O R G. ये एक ही कॉलम के अंदर लिखा हुआ है। अगर इसे आप अलग-अलग कॉलम में करना चाहते हैं, अलग-अलग कॉलम में लाना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें टेक्स्ट टू कॉलम का उपयोग करना है। इसके लिए सबसे पहले इसे सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद टूल्स पे क्लिक करें, डेटा मेन्यू पे क्लिक करें, फिर टेक्स्ट टू कॉलम को सेलेक्ट करें और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने सेलेक्ट किया था वो यहाँ पे लिखा हुआ है connect at computer Shiksha dot O R G. जो सेपरेटेड बाय है, किससे उसे अलग किया गया है, उस सिंबल को आपको टाइप करना है। सबसे पहले टैब को यहाँ से हटा दें जो सेलेक्ट किया था और अदर पे क्लिक कर दें। तो हमने जो अदर ऑप्शन में दिया था यहाँ सिंबल लिखा, कनेक्ट में हमने एट का सिंबल डाला। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे भी एट लिखा हुआ था उसे अलग करके दिखाया है, यहाँ पे वो सेपरेट कर दिया है। फिर हमने कोमा लगाया यहाँ, क्योंकि दो सिंबल यहाँ पे था, एक एट का सिंबल है और एक डॉट का सिंबल है, तो इसलिए हमने कोमा में जाके फिर हमने डॉट भी टाइप किया, फिर ओके पे क्लिक किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्ट अलग सेल में लिखा हुआ आ गया है, Computer Shiksha अलग सेल में और ORG अलग सेल में, ये तीनों अलग-अलग सेल में आ गया है। पहले ये एक साथ था, अब हमने टेक्स्ट टू कॉलम की मदद से इसको अलग-अलग कॉलम में ला दिया। तो इस प्रकार से आप टेक्स्ट टू कॉलम का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपनी फाइल को पीडीएफ में सेव करें और फिर अपनी सीट को सेव करें और अपने टीचर को दिखाएं। अब अगली क्लास में आपका रिटन टेस्ट होगा जो Computer Shiksha के द्वारा लिया जाएगा। अगर कोई भी विद्यार्थी टेस्ट को नहीं देगा तो वह फेल माना जाएगा और फिर वह आगे की मॉड्यूल में नहीं जा, जा सकेगा। इस रिटन टेस्ट में आपके पास 30 प्रश्न होंगे जो कि बहुविकल्पीय होंगे।